मेरे पास सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हम अपने बालों की ग्रोथ को कैसे बढ़ाएँ, हम अपने बालों में शैम्पू कैसे यूज़ करें, कैसे हमारे बाल लंबे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सा तरीका आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपके स्कैल्प से जुड़ी जो समस्या है वो भी ख़त्म हो जाएंगी और बालों से जुड़ी समस्या है वो भी ख़त्म हो जाएंगी। अगर मेरे आप बताए हुए तरीके से शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं तो आपको कई सारे बेनिफिट मिलेंगे, जैसे बाल बहुत रूखे और बेजान हैं उनमें जान आ जाएगी। अगर आपको hairfall की समस्या है तो आपके hairfall की समस्या ख़त्म हो जाएगी, आपके बालों की जो ग्रोथ है दिन पर दिन बढ़ने लगेगी और आपकी चोटी पतली जो है वो आपकी मोटी हो जाएगी और आपके बाल घुटनों तक लंबे हो जाएंगे और जल्दी से आप अपने बालों को ग्रो कर सकती हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करें और वीडियो को पूरा देखें। तो फ्रेंड्स, रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर लेना है शैम्पू। आप शैम्पू कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं जो आप अभी यूज़ कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है जो शैम्पू मैं यूज़ कर रही हूँ वही आपको करना है। आप कोई भी शैम्पू ले सकते हैं और आपको शैम्पू की क्वांटिटी इतनी रखनी है जितना कि आप लगाते हैं। आप दो चम्मच लगाते हैं या एक चम्मच लगाते हैं, आप अपने बालों के अकॉर्डिंग जो है शैम्पू को निकाल सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पर शैम्पू निकाल लिया है अपने बालों के अकॉर्डिंग और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी शुगर यानी कि चीनी। यहाँ पर मैं चीनी दो से तीन चम्मच यहाँ ऐड कर रही हूँ, आप भी दो या तीन चम्मच ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जब तक ये शैम्पू और ये जो चीनी अच्छे से आपस में मिल नहीं जाए। चीनी बालों को मॉइस्चराइज़ करती है, बालों में नमी को बरकरार रखती है, रूखापन नहीं आता है और सिर की जो डेड स्किन होती है वो हट जाती है। ये एक तरह के स्क्रब का काम करती है। देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो गई है, काफ़ी बढ़िया सा हमारा जो ये शैम्पू है बनकर तैयार हो गया है। लेकिन हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर जो है चाय पत्ती का पानी बना के रखा हुआ था। आप चाय का प-, चाय पत्ती का पानी बनाकर रख लीजिए, वो ठंडा हो जाए उसके बाद ये शैम्पू जो है इसमें ऐड कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपके बाल ग्रे हेयर की प्रॉब्लम होगी वो आपके ख़त्म होने लगेगी धीरे धीरे। और जो चाय पत्ती का पानी है वो हमारे बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको ये अच्छे से शैम्पू करना है, अपने स्कैल्प में लगाना है और उसके बाद जो है अच्छे से पानी से वॉश कर देना है। आपके बाल एकदम इतने सॉफ्ट हो जाएंगे, इतने सिल्की हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे कि आप खुद ही हैरान हो जाओगे। आप ये सोचोगे कि आप हमने ये रेमेडी पहले यूज़ क्यों नहीं की। अगर आप इसको वीक में तीन बार यूज़ करते हैं, मतलब जितनी बार आप हेयर वॉश कीजिए, आप इस तरीके से हेयर वॉश करेंगे तो आपकी ग्रोथ भी बढ़ेगी और जो भी समस्या है वो आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। यूज़फुल लगा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके मुझसे कोई भी सवाल है वो आप पूछ सकते हैं। और आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।